नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बिल्कुल एक नए अंदाज का एक नायराई स्टाइल कुर्ती सिखाने जा रहा हूँ इसमें जो सबसे बड़ी खास्यत है एक तो प्रिंसिस कट बनेगा और इसमें जो प्लेट्स लगाई जाएंगी वो बिल्कुल एक साइड में लगेंगी बहुत ही अच्छा इसका लुकाता है बनने के बाद पहना वो बहुत ही खूबसुरत लगता है और दोस्तो मैं आपको ये भी बताना चाता हूँ अगर आप सलाई का शोक रखते हो घर बैठके सलाई सीखना चाते हो तो आप हमारा ओनलाइन स्टीचिंग कोर्स जोईन कर सकते हो स्क्रीन के उपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे इन नंबर पे कॉल करके पूरे कोर्स की आप डिटेल्स ले सकते हो तो दोस्तो अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया तो दोस्तो आज की वीडियो में जो कुर्ती का स्टाइल में आपको सिखाने जा रहा हूँ नायरा स्टाल कुड़ती उसमें जो टोटल कपड़ा लगेगा वो लगेगा आपका पोने तीन मीटर अगर लंबाई ज्यादा रखनी हो तो तीन मीटर कपड़ा भी आपका लग सकता है अगर आप स्लीवलेस बनाना चाहते हो या फिर छोटी बाजू का बनाना चाहते है तो आपने रखना है सीधा वाले हिस्से को और बाहर की तरफ रखना है अपने उल्टे वाले हिस्से को कपड़े को डबल बिचाने के बाद आपने इस इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेना ही देखी किनारी वाले हिस्से आपको उस तरफ रखने और जो बंद वाला भाग है वो के 43 इंच, सीने का जो तयार नापे वो है सवा 9 इंच, कमर का जो तयार नापे वो है साड़े आठ, हिप की इस तरह की कुर्ती में जूरत नहीं पड़ती क्योंकि ये फ्री साइज होता है, कमर तक ही फिटिंग होती है, बाजू की जो लंबाई है दो इंच का एक निशान लगाना, यह देखिए, जो कि मैंने पहले से यहाँ पर सीधा एक निशान लगा लिया है अब यह जो दो इंच का मैंने निशान लगाया, इसमें आपका मारजन भी हो जाएगा और जब चोली को आपस में अटेच करेंगे, वो मारजन भी इसके अंदर इंकलूड हो जाएगा तो दो इंच आपको पहले नीचे से कपड़ा रख लेना है, इसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लेना है लंबाई का नाप, यह देखिए यहां से आपको जो 43 इंच लंबाई है यह देखिए, 43 इंच आपको लंबाई रखनी है, बिल्कुल फिक्स लंबाई रखेंगे, 43 इंच क्योंकि मारजन मैंने नीचे 2 इंच ले लिया है, यह देखिए 43 इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना इस तरह से, अब इस नि निशान को बिल्कुल सीधा अपने लेकर जाना नीचे इस प्रकार से, क्योंकि पीछे से जो गला है, इसका बड़ा है, 7 इंच का गला है, तो simple formula यह होता है, जब किसी का गला बड़ा हो पीछे से, 5 इंच, 6 इंच, 7 इंच, 8 इंच, तो 13 आपको 6 इंच ही रखना है, क्योंक यह देखिए, तो यहां से जब आपकी गुलाई आ जाएगी, तो यह आपका 6,5 इंच आर मोल है, यह देखिए, मैं आपको बता जाता हूँ, अब इस निशान से जस्ट आपको 1,5 इंच नीचे एक निशान लगाना होता है, यह देखिए, यह होता है आपका lower breast और upper breast, तो कि हमारी चोली का तयार नाप होगा, तो यह देखिए, साड़े पंद्रा पे आपको सीधा एक निशान लगाना है, अब इसके बाद दोस्तों हम करेंगे इसमें marking, marking किसकी करनी है, सीने की, तो सीने का जो नाप है, आपको दोस्तों यहां से लगाना है, नीचे वाले निशा से, जो की मैंने आपको बताया था, सीना जो तयार है, वो है सवा 9, ठीक है, यह सवा 9 है, लेकिन क्योंकि बीच मैं से यह हिसा कट होगा, तो जब बीच मैं से यह कट होगा, तो कट करने के बाद इसको आपस में जोड़ेंगे, तो फिर आपका सीने ताइट ना हो, तो एक का मार्जन उसमें भी चला जाता है तो 7,9 की जगे आपको लेना है 7,10 इंच यानि 1 इंच आपको एक्ष्टर इदर से रखना है तो एक्ष्टर रख लिया 7,9 की जगा 7,10 इसी प्रकार से कमर इसकी 5,5 है तो 9,5 की जगे आपको 9,5 पर निशान लगाना है ये देखिए इन दोनों निशानों को आपस में आपने इस प्रकार से मिलाना है ठीक है और यह जो निशान है यह वाला जैसे यहां से कितना आ रहा है यह आ रहा है सवादस तो यहां से आपको हलका सा अंदर की तरफ निशान लगा लेना है आधा इंच कम करते हो इस प्रकार से इससे कहा द 1.5 inch की दूरी पर यह 1.5 inch की दूरी और इस प्रकार से इसको आपने मिलाना है ठीक है तो यह होगी हमारी marking हलका सा इदर से आदा इंच आपको डाउन करना होता है जो कि हम हर सूट में करते हैं इस प्रकार से तो दोस्तो इतनी marking करने के बाद अब आपको क्या करना है अब आपको यहां से इस जो यह जो मैंने निशान लगा है इस निशान से आगे आप जितना एक इंच डेड़ इंच दो इंच उतना आप रख सकते हो एक इंच जैसे कि आपर मैं रख रहा हूं दो इंच ठीक है अब दोस्तो इसमें आपको इस जगे से जो लंबाई का निशान है यहां से आपको साड़े दस पर एक निशान लगाना यह देखिए अब इस निशान को आपने कहां जाके मिलाना है उपर आर महल में जाके मिलाना है थी अब दोस्तों यहां से जो दूरी रखी थी मैंने कितुनी अब आते नीचे की तरफ इस चीज को दुबारे देख लें यहां से साड़े 4 की दूरी रख घी है मैने और नीचे से इस दूरी को थोड़ा से आपने बढ़ार Лेना है कितना बढ़ाना है 1.5 की जगए आपने यहाँ से लेना कम साड़े साथ ये देखिए ये निशान तो तो इस प्रकार से ये ये इनिचे सार्ण के सत्व्हाः JULYन के सब्वाया है अब इन सके बड़ने के सब्वाइल है इस प्रकार सेगे मार्किंग बगमेर अब इस intentar को कैसे करनी है. यह देखिए. आपको कतिंग केवल आपको यहां तक करनी है, इसके बाद आपको आगे से केटिंग कैसे करनी है यह देखिए. यह जो èना पृ्रिंसिस कट वाला इसका रहा हैñ यह कटिंग कर दी मैंने ठीक है अब इसके बाद इससे आगे का जो प्रोसेस है वो क्या है इसके बाद दोस्तों आपको जो कटिंग करनी है इस वाले पार्ट की कटिंग नहीं करनी यह देखी इस पार्ट को आपने अलग रख लेना इस परकार से अब आपको कटिंग करनी है यहां से यह देखिए इस जगे से अब यह जो कपड़ा बचा इसको रखेंगे साइड में क्योंकि इस से आपकी बाजू निकलाएंगी अब इस चीज को थोड़ा सापको द्यान से समझना होगा यह देखिए इस पाट को मैंने ऐसे लग कर लिया यह देखिए ठीक है नीचे स आपको कुछ नहीं करना जितना इसका फूल गेर है उतना आने दो अब दोस्तों यह जो पाट अलग हो चुका ने यह वाला इसको भी अलग रखते हैं अब आपको क्या करना है अब आपको केवल जो प्लेट से लगानी इस एरियस में लगानी है यानिकि इस प्रकार से लगब इतना कपडा बच रहा है देखे यहां तक तो यहां पर एक निशान लगा जाए ताकि ज्यादा बड़ी प्लेट नहीं लगाएंगे केवल एक एक इंच की प्लेट लगानी अब यहां से इस तरह से आपको निशान लगाना है देखे नीचे जाकर यह जो एक्स्ट् थया प्ले यह हैं, और चारपले यह है इनको आपस में आपको आटेच करना है यहां पर प्लेट लगानी है वो इस commit कर === और आगे से देखी यहां से मैंने इसको कट नहीं करा, इसको जो कट करा है केवल इस पार्ट को मैंने अलग कर लिया, इस चीज को बस थोड़ा सापको ध्यान से समझना होगा, रही बात इसके फ्रेंट वाले आर्म होल की कटिंग की, दोस्तो उसकी कटिंग हम बाद में पहले, पहले, इनको सबधी आकस में अटेज कर लिए, जोड़ लेंगे, रही भात इसकी बाजू की तो दोस्तो बाजू जिसप्रकार से हम नौर्मल सुट के बाजू की कटिंग करते हैं, उसी प्रकार से इसकी बाजू भी आपको कट कर लेनी है, अगर आपको बाजू की क कर लेते हो अब देखिए इन चीजों को समझते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है इस पार्ट को तो अलग कर लेते हैं इसके भी जूट हमें नहीं है में है यह यह चार पल्ले यह हैं अब इसमें भी कोई कंफ्यूजन ना हो कि कोई पल्ला उल्टा सीद आपका ना लग है इससे आपको अंदाज है यह रहेगा कि यह जो पल्ला है यह पल्ला हमारा अंदर की तरफ रहे किस प्रकार से देखिए एक पर्ला में उठाया ठीक है यह उठा लिया मैं और एक पल्ला में यह उठा लिया अब इस कला तक का निशान इह पहलें ही आपको प्लेट लगानी है और ahh punish केıldıर को लेकर चलता हूं तो दोस्तों किस परकार से आपको प्लेट लगानी है ये या दिखी ये नीचे वाला पल्ला ये उपपरका जो पल्ला इसको आपने इस प्रकार से रखना है अब इसमें जो मेन बात वो यह है कि शुरुवात आपको इधर से करनी है यानि कि इधर से आपको यह जो कट दिख रहा नहीं यह वाला यह देखिए आपको निशान भी दिख रहा होगा यह तो हमारा स्लाई में मारदन चाहेगा तो इस मारदन तक तो बिल्कुल सीधी आपक चार यह वह पांच प्लेट आएंगे ज्याद़ नहीं आएंगी यह देखिए जिस प्रकार से हम सलवाल में फ्लेट लगाते आना उसी प्रकार से आपको इसमें प्लेट लगानी है प्लेट लगाते समयwhen Steph's आपको यह देखिए इसको बराबर रखना है यह ठीक है और यहां से तो थोड़ा से डिस्टेंस आपको उतना रखना है क्योंकि जब हम इसकी प्रिंसिस कट वाली से लाई करेंगे तो यह प्लेट बिल्कुल इसके उपर नहीं होनी चाहिए यहां पर जो है कमसे कर मार्जन होना चाहिए आधा इंच से पौन इंच के करीब यह देगी इस प्र मैंने दो इंच एक्ट्रा लिया था तो इस प्रकार से मैंने जो प्लेट लगाई है आपको चारों पल्लों में प्लेट इनको लगा लेना है तो चारों पल्लों में प्लेट लगाने के बाद इसका कैसा लुक आएगा मैं आपको समझाता हूं काउंटर पर तो दोस्तों से यह वाल इससा जुर जाएगा आप देख सकते हो इसमें मैंने प्लेट्स लगा लिए है इदर लगाई इधर लगा प्लेट लगाते समय आप देखें इधर से जो है आपको इतना गप रखाना है जो की इसे में मारजान रखना है क्योंकि जब इसको आपस में जोड़ेंगे इस प्रकार से जब श्राय लगाएंगी तो बिल्कुल इसके उपर प्लेट नहीं आएगी तो इस प्रकार से आप यह देख सकते हो कि मैंने जो प्लेट्स लगा ली है नीचे इसका पूरा पूरा घेर है आप दे और इस चार डोरिया बनाई है और इन डोरियों को आपने यहां पर लगाना है इस जगे पर ठीक है इधर एक डोरी को लगाना है एक डोरी को आपने इधर लगाना है ठीक है और इसी प्रकार से बाकी की दो डोरिया है आपको पीछे वाले पल्ले में लगानी है चाहे पीछ प्रेकर को नहीं से कि यहां है कि Cabinet इतना इससे में आपको सीधी सिर्दी सलाई ही लगानी हैं लेस्ट को लगाने के बाद फिर आपको इस ड॓री को यह ना यह पर रखना However प्रकार से और बाद में इन पल्लों को आपस में अटेच करना है तो पहले लैस और डोरी में लगा लेता हूं उसके बाद आगे का प्रोसेजर में आपको बताता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें मैंने लैस और डोरी को अटेच कर लिया इधर भी और इधर भी इस के बाद आपको क्या करना है अब आपको इसका जो पिर्ट्सस कट वाला पार्ञा आप से इस पर लगाने इस時間 को नेशका लगार देख सकते हो क्योंकि एक पार्ट में मैंने लगां आप यह देख सकते हो और इस परकार से हमारी gather's हैं जो हमारी जो plates लगाई हैं हमने वो केवल इतने हिसे में beach का इसा बिल्कुल plane है और इस तरह से आपकी last लग जाती है दोनों ही आगे पीछे के यह जो part है आपको इतने हिस्से तक जितना मैंने आपको बताए complete कर लेने उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूं तो दोस्तों इस प्रकार से आगे-पीछे के दोनों पल्ले मैंने त्यार कर ली हैं तो अभी तक तो बिल्कुल सेम है कोई दिक्कत वाली बात नहीं आगे-पीछे और यह देखिए एक पजो पल्ला इसको मैं इस प्रकार से फोल्ड कर रखा है आप देख सकते हो अब इसको ऐसे फोल्ड करने के पीछे क्या रीजन है तो दोस्तों यह देखिए इसमें जो सबसे बड़ा रीजन है वो यह है कि जब हमने इसके आर्म होल की कटिंग करी थी ठीक है यानि कि जो उसके मुढ़ी की कटिंग मै इसने करी थी तो मैंने काटा था इसको 6.5 इंच यह देखिए इस प्रकार से ना लेकर अब यह कितना रह गया यह रह गया साड़े 5 उसकी पीछा कारण दोस्तों क्या है कि यह देखिए आधा इंच एक इंच इदर से दब चुका है और आधा इंच इदर से जलमत्तर समया तो कि देखिए अम्हाने के बाद आपको करनी तो के अरम हुल की दोबारे से कतिग तो क्यव्स के दोबारे से यह दोबारे से अमड़ा से यह दएक इंच को आपने किस पर के लगए साइस को बढ़ाना यह देखिए 9 Defense क्या जाला confusion हो जाता इस वज़े से मैंने इसको बाद में कट करके आपको दिखाया है तो यह हो गया हमारा फ्रंट वाला आर्मोल इसके हल्की सी कटिंग हम एक्स्टा करेंगे इधर से जैसा कि हम हर सूट यह ब्राउज में करते हैं तो यह मेरा फ्रंट वाला पार्ट मैंने सन्ट कर लिया है अब इसी प्रकार से यह है इसका हम पीछे वाले भाग में कटिंग करते हैं इसका आर्मोल आपको इसी से कट कर ले relevant क्योंकि आर्मोल दोनौं के बिल्कूल अभी तक बर्दा है तो इसको भी आपने इस प्रकार से इधर से एक इंच बढ़ाते हुए इधर से इसकी गुलाई करनी है ताकि आर्मॉल आपको इसकी प्रोपर शेप में मिल सके तो यह है इसका पीछे वाला भाग क्योंकि फ्रेंट वाले आर्मॉल की इधर से मैं हलकी सी कटिंग जादा करी है तो दोस्तो आगे पीछे के दोनों पल्ले बिल्कुल रेडी हैं अब इसमें आपको क्या करना है अब इसमें दोस्तो जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं उसी प्रकार से आपको गला बनाना है गले की कटिंग मैंने बुकरम पे पहले से कर रखी है यह जो गला है इसको मैं बना जानी है उसके बाद इसकी जो फिटिंग है कैसे करनी हो बताता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते यह आगे का सिसाफ मेने बना लिया है और पीछे का गला भी बना लिया है पाजू को भी मैंने अटेच्छ कर लिया है इसका जो लुक है कि आप को इस प्रकार से नजर आ रहा होगा यह कम आगे वाला इस सा यह देखिए दो डूरियां इस जग jus निकल रही है और यह है इसका पीछे वाला भाग इसमेंкую दो डूरियं इस प्रकार से इसकी fitting होगी यह देखी इसमें मैंने फ्रेंट वाला जो गला है इसमें मैं आपको निशान लगा के दिखा देता हूं किस प्रकार से हमने इसकी fitting करनी है इसको आपने इस प्रकार से पूरा open कर लेना है यह देखिए तो दोस्तों इसका जो सीने का नाप था वो था तयार सेंटर वाला भाग ठीक है अब आपको क्या करना है इदर से सवा नो देखिए किदर आ रहा है सवा नो आ रहा है इस जगे पर लेकिन इस चीज़ का याद रखना है कि यह जो आर्म होले यहां से धाई इंच नीच आपको निशान लगा के fitting इसकी करनी है यह देखिए यह ध साड़े आट अगर आप डबल भी करना चाहो तो कोई दिकतर ने साड़े आट और साड़े आट कितना होता 17 इस परकार से 17 पर निशान लगाए दोनों तरसे जो मार्जन है बिल्कुल बराबर होना चाहिए जैसे कि यह देखिए 17 इधर और यह है total 17 ठीक है इस परकार से कोई फिटिंग नहीं होती क्योंकि इसकी जो फिटिंग है केवल यहीं तक होती है कमर तक आपको इस तरह से इसकी फिटिंग का निशान लगाना है यह देखें बिल्कुल नीचे तक इसको लेकर जाना है है और तो दोस्तों आप देख सकते हूं यह है इस कुर्ती का फाइनल फाइनल लेगाई है और सबसे स्पेशल जो इसमें बात है वो देखी सएड में आप देख सकते हूं जो मैंने तो इस दोरी का जो सबसे बड़ा फैदा दोस्तों ये है कि अगर आपकी कमर धोड़ी बहुड़ी भी हो तो इस दोरी को आप इस प्रकार से बाण सकते हो ये देखिए इसको मैं खोल के आपको दिखा रहा हूं, ठीक है, और इसका पूरा final look में आपको दिखा हूं, तो यह देखी इस परकार से, यह इसका पूरा-का पूरा final look आप देख सकते हो, यह काफी comfortable suit है, और यह देखे, थोड़ा सा loose में इसको बनाया है कमर से, क्योंकि जो side में dory लगा क्योंकि बिल्कुल एकदम परफेक्ट फिटिंग आप अपने अप्रकार से देखिए आपको बांद लेनी है और उदर से भी दोली बांदे और इस परकार से दोस्तो आज की जो मेरी वीडियो थी जिसमें मैंने आपको बिल्कुल नए स्टाइल से एक प्रिंसेस कट ये देखिए प्रिंसेस कट की जो सबसे बड़ी खासित हो दी है फिटिंग बहुत परफेक्ट आती है तो बहुत ही शांदार जो कुर्ति थी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें थेंक्यू वेरी मुच